हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा और ये क्विक वीडियो है Fyers पे Fully Algo Order पे। तो इसके अंदर मैं आपको ये बताऊंगा कि Fully Algo Order कैसे जनरेट करते हैं और कैसे लगाते हैं। तो सबसे पहले हम अपने सेंटेक्स पे चलते हैं, NextLevelBot के सेंटेक्स पे। ये सेंटेक्स पेज है और यहाँ पर सारे ब्रोकर दे रखे हैं जिनके आप सेंटेक्स बना सकते हो। तो इन सबकी मैं वीडियो बना चुका हूँ और आपको इसकी प्लेलिस्ट में वीडियो मिल जाएगी, हर ऑर्डर की पर्टिकुलर वीडियो है प्लेलिस्ट में। अब हम बात करेंगे Fully Algo पे। Fully Algo पे जैसे हम क्लिक करेंगे तो आप तीन तरीके के ऑर्डर बना सकते हो, regular, bracket and cover fully algo में। पहले Fully Algo का मतलब मैं आपको समझा देता हूँ। Fully Algo का मतलब ये होता है कि पुराने ऑर्डर को क्लोज करे, अगर कोई पुरानी पोजीशन ऑन है, एक्टिव है उसे क्लोज करे और नई पोजीशन लगाए। अगर एक्टिव है then close करे, अगर नहीं है तो वो नई पोजीशन लगाएगा, पुरानी को क्लोज ही नहीं करेगा क्योंकि है ही नहीं। तो अभी के लिए हम क्या करते हैं, रेगुलर पे क्लिक करते हैं, यहाँ आईओसी डाल देते हैं, आईओसी, और आईओसी डालने के बाद एनएससी सेलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ पर वन सेलेक्ट कर देते हैं, बाय कर देते हैं, मार्केट कर देते हैं। रेगुलर ऑर्डर के अंदर आपको Fully Algo के अंदर आपको मार्केट ही ऑर्डर मिलेगा क्योंकि ये Fully Algo पुरानी पोजीशन को क्लोज करना है। इसका मतलब ये है कि अगर हम लिमिट ऑर्डर लगाएंगे तो पुरानी पोजीशन तो होगी नहीं और बिड होगी, तो उसे क्लोज करके कोई फायदा नहीं है, इसलिए इसके अंदर सारे मार्केट ही ऑर्डर होते हैं, लिमिट ऑर्डर नहीं होते। अब मार्केट के बाद मैं इंट्राडे सेलेक्ट कर देता हूं। इंट्राडे सेलेक्ट करने के बाद कोड जनरेट कर देता हूं। अब ये कोड क्या काम करेगा मैं थोड़ा सा आपको दिखा देता हूं। ये मैंने कॉपी करा तो अभी तो ये काम ये करेगा कि पुरानी पोजीशन को क्लोज करेगा जो कि अभी है ही नहीं, तो ये नहीं करेगा और नई पोजीशन ओनली ऐड कर देगा। तो मैं आपके सामने ट्रेडिंग व्यू पे जाता हूँ और यहाँ मैंने पहले से एक हॉरिजॉन्टल लाइन ले रखी है, तो मैं हॉरिजॉन्टल लाइन पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पर एक टैग डाल देता हूँ। टैग के अंदर आप कुछ भी डाल सकते हो, मैं टैग लिख रहा हूँ, टैग के बदले आप कुछ भी लिख सकते हो। और मैंने सेंटेक्स डाल दिया। सेंटेक्स डालने के बाद आप मैं इसे ट्रिगर कराऊंगा तो एक बाय का ऑर्डर लग जाएगा और पुरानी पोजीशन क्लोज नहीं होगी क्योंकि पुरानी पोजीशन है ही नहीं। तो मैं आपके सामने ट्रिगर कराता हूँ। जैसे मैं ट्रिगर कराऊंगा यहाँ पर अलर्ट्स आएगा, आपको दिखा देता हूँ, ये अलर्ट्स आ गया है। और अगर हम Fyers पे जाएंगे तो यहाँ पर क्या होगा, पुरानी पोजीशन चेक करेगा, पुरानी पोजीशन नहीं है तो इनने नई पोजीशन बाय की लगा दी। बट अब मैं अगर सेल का ऑर्डर लगाता हूँ, मैं इधर गया और मैं एक सेल का Fully Algo जनरेट कर देता हूँ, मैं तो यहाँ सेल पे क्लिक कर देता हूँ और कोड जनरेट कर लेता हूँ। अब ये क्या करेगा, मैं कॉपी कर लेता हूँ कि इस बाय को क्लोज करेगा और सेल लगाएगा क्योंकि अभी एक पोजीशन है। तो मैं आपके सामने फिर से एक टैग डाल देता हूँ। मैंने टैग डाला, टैग के बदले आप कुछ भी लिख सकते हो, मैं बार बार कह रहा हूँ, और सेव करा मैंने। अब जैसे मैं इसे ट्रिगर कराऊंगा तो ये क्या करेगा, पुरानी पोजीशन को क्लोज करेगा। पहले अलर्ट्स देख लेते हैं, अलर्ट्स आया, ये पुरानी पोजीशन को क्लोज करेगा, ये क्लोज करी और नई पोजीशन ऐड कर देगा। पर ऐसे के अंदर आपके साथ प्रॉब्लम ये आएगी कि आपको नई पोजीशन ऐड नहीं दिख रही, बैकएंड में लग गई है। ये Fyers की प्रॉब्लम है कि आपको अगर देखना है तो आपको इसको रिफ्रेश करना पड़ेगा, जब आपको दिखेगी, आपको दिख गया ये रिफ्रेश करते तो आप जैसे यहाँ करोगे trading refresh trading detail, then आपको ऑर्डर दिख जाएगा। ये Fyers की प्रॉब्लम है। बट अगर आपने Fyers नहीं खोल रखा तो आपका बैकएंड में ऑर्डर लग गया, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है।
आपका ऑर्डर ऑटोमेटिक लग जाएगा। आई होप आपको पता चल गया ब्रैकेट ऑर्डर कैसे लगता है, Fully Algo Order कैसे लगता है। और इसी तरीके से आप ब्रैकेट ऑर्डर को भी बना सकते हैं और कवर ऑर्डर को भी बना सकते हैं Fully Algo में। तो इस तरीके से आप Fully Algo में तीनों ऑर्डर के साथ काम कर सकते हैं। Thank you for watching this video and bye.